नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है जिसमें हम विंसर ईयर बुक 2024 के नोट्स यहां पर कवर कर रहे हैं। अभी तक हमने विंसर 2024 की पांच क्लासेस को कवर कर लिया है, जिसमें से चार क्लासेस में उत्तराखंड के जो करंट अफेयर के एमसीक्यूज हैं उनको कवर किया और एक क्लास में जो नॉर्मल करंट अफेयर है नेशनल इंटरनेशनल उनके क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर किया। आज हम इस सीरीज की छठी क्लास यहाँ पर कवर करेंगे विंसर 2024 की, और आज की वीडियो में भी केवल सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर के टॉपिक से। अगर आपने इस सीरीज की हमारी प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करेंगे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कोई भाषा का संबंध किस राज्य से है? तो भाषा, जातियां, कौन सी जनजाति किस राज्य में पाई जाती है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके बनते रहते हैं। कोई भाषा काफी ज्यादा चर्चा में रही क्योंकि उड़ीसा की जो कैबिनेट है, उड़ीसा की जो सरकार है, इसने एक प्रस्ताव पारित किया है जिसमें यह कहा गया है कि इस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। करेगी केंद्र सरकार, लेकिन उड़ीसा से यह प्रस्ताव पारित हो चुका है। तो यह भाषा कहाँ की है? उड़ीसा की है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। इन्होंने यानी कि यह प्रस्ताव रखा है कि हमारे राज्य की इस भाषा को संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए, जिसमें हमारी 22 मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के पहले वैदिक थीम आधारित वेदवन पार्क का उद्घाटन कहां पर किया गया है? तो इंडिया का पहला वैदिक थीम बेस्ड एक पार्क बनाया गया है जिसका नाम वेदवन पार्क रखा गया है। इस पार्क का उद्घाटन नोएडा में किया गया है। पूछा जा सकता है, सितंबर 2023 में इसका उद्घाटन किया गया। और जो चीजें पहली होती हैं, प्रथम होती हैं, हमेशा वही प्रथम होगी। तो भारत का पहला वैदिक थीम पार्क है, पूछा जाएगा। नेक्स्ट है, विंबलडन 2023 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता था? तो विंबलडन का जो 2023 का जुलाई के महीने में विंबलडन ओपन होता है, यानी जो अगला विंबलडन होगा वो 2024 के जुलाई में होगा। तब तक आपका डाटा यही रहेगा। विंबलडन 2023 जो हुआ उसमें पुरुषों में कार्लोस अल्कारेज विजेता रहे और महिलाओं की बात करें, महिलाओं में मार्केटा वोंद्रोसोवा वहां पर विजेता बनी। विंबलडन के आपको दोनों याद करने हैं, ठीक है। कल हमने यूएस ओपन के दोनों विजेताओं को देखा था। नेक्स्ट है, नीति आयोग देश का पहला मत्स्य पालन अटल इवैक्यूएशन केंद्र कहां स्थापित करेगा?
तो देश का पहला मत्स्य पालन अटल इनक्यूबेशन केंद्र कहाँ बनाया जाएगा, कहाँ ये बनेगा? ये आपके केरल में बनेगा, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। जो इंक्यूबेशन केंद्र होता है यह एक तरीके से मत्स्य पालन में मदद करेगा, यानी उससे संबंधित जो जानकारियां होंगी, नई-नई तकनीकें होंगी, उनको बताने में, जागरूकता फैलाने में, लोगों को सक्षम बनाने में, जो जो उनको मत्स्य पालन में या मत्स्य उद्योग में जरूरी होगा, वो सारी सुविधाएं प्रदान करने का ये केंद्र काम करेगा। अपने तरीके का ये देश का पहला केंद्र है मत्स्य पालन से जुड़ा हुआ, जिसे केरल में बनाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, ग्लोबल फायर पावर सूचकांक 2023 में भारत की सैन्य शक्ति को कौन से स्थान पर रखा गया? देखिए, काफी समय से जो ग्लोबल फायर पावर सूचकांक है इसमें भारत चौथे स्थान पर है, तो इस साल भी चौथे स्थान पर है। चाहे आपसे 2023 का पूछे, चाहे आपसे 2024 का पूछे। 2024 की भी रैंक जारी हो चुकी है, जनवरी 2024 में आई थी, 17 जनवरी को, उसमें भी भारत चौथे स्थान पर है। पहले स्थान पर अमेरिका की आर्मी को माना जाता है सैन्य शक्ति के मामले में, दूसरे स्थान पर रशिया है और तीसरे स्थान पर चाइना है। तो अमेरिका, रूस और चाइना के बाद सैन्य शक्ति में भारत चौथे स्थान पर आता है, ठीक है। दुनिया का पहला मीथेन संचालित रॉकेट ज़ूके टू किस देश ने लॉन्च किया है? देखिए, आमतौर पर जो रॉकेट आदि उड़ाए जाते हैं ये आपके लिक्विड हाइड्रोजन पर उड़ते हैं। दुनिया का पहला मीथेन से रॉकेट उड़ाया है, रॉकेट ऐसा बनाया है चाइना ने जो मीथेन के द्वारा चलेगा। तो काफी ऐतिहासिक एक घटना है, जो पहला रॉकेट ऐसा बना है जो मीथेन से चलाया जाएगा। इसको लॉन्च किया है चाइना ने, रॉकेट का नाम है ज़ुके टू, इसको ध्यान रखेंगे। कई सारी बड़ी-बड़ी जो एजेंसियां हैं और बड़ी-बड़ी जो स्पेस कंपनियां हैं, जैसे स्पेस एक्स हो गई या जेफ बेजोस की कंपनी हो गई, ये सब प्रयास कर रहे हैं मीथेन से चलने वाले रॉकेट बनाने की। चाइना ने इसको बना लिया है, ठीक है। नेक्स्ट है, दुनिया का सर्वाधिक हाई ग्रेड फॉस्फेट का भंडार कहां से मिला है? तो पिछले वर्ष 2023 में जुलाई के महीने में नॉर्वे से हमें एक फॉस्फेट का भंडार मिला है। कहां से मिला है? नॉर्वे से मिला है। और जो ये फॉस्फेट का भंडार मिला है इसे दुनिया का अब तक का सबसे बड़ा भंडार माना जा रहा है। ऐसा माना जा रहा है कि यहां पर लगभग 70 अरब टन फॉस्फेट यहां से प्राप्त किया जा सकता है। इतना फॉस्फेट जो अगले 100 साल के लिए पूरी दुनिया के लिए काफी होगा। तो दुनिया का सबसे बड़ा फॉस्फेट भंडार कहां से मिला है? जुलाई 2023 की घटना है, ये नॉर्वे से मिला है, ठीक है। नेक्स्ट है, सतलुज जल विद्युत निगम द्वारा अरुण फोर जल विद्युत परियोजना कहां स्थापित की जानी प्रस्तावित है? तो देखिए, भारत में जो सतलुज जल विद्युत निगम है इसने नेपाल के साथ एक समझौता किया है। नेपाल में ये एक परियोजना लगाएगा। नेपाल में एक नदी बहती है जिसका नाम है अरुण नदी। इस नदी के ऊपर अरुण चार के नाम से एक जल विद्युत परियोजना बनाई जाएगी। तो कहां पर इसको लगाया जाएगा? नेपाल में लगाया जाएगा। इसको भी ध्यान रखेंगे, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस दिन को विश्व सतत परिवहन दिवस के रूप में घोषित किया है?
तो कुछ इंपॉर्टेंट दिवस जो अब नए नए घोषित हुए हैं, पेपर में पूछे जाते हैं। तो जो सतत परिवहन दिवस है कब मनाया जाएगा, ये घोषणा करी है यूएन ने कि 26 नवंबर को हर साल विश्व सतत परिवहन दिवस मनाया जाएगा। ठीक है, इसकी घोषणा मई 2023 में करी गई थी। पहला विश्व सतत परिवहन दिवस 26 नवंबर 2023 को मनाया गया। 26 नवंबर को भारत में एक और दिन मनाया जाता है, आप सभी जानते हैं, इस दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत में। ठीक है, नेक्स्ट है, जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? देखिए, गर्मियों के मौसम में पानी की कमी ना हो, पानी की किल्लत राज्य में ना हो, इसके लिए उस पानी के लिए उस मौसम के दौरान जब पानी की ज्यादा आवश्यकता होती है, एक अलग बजट की व्यवस्था करी गई जिसको जल बजट कहा गया। और इस तरीके का बजट बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल, इसको ध्यान रखेंगे। तो जल बजट बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन है? आप कहेंगे केरल है। ठीक है, नेक्स्ट है, संविधान साक्षरता अभियान प्रारंभ करने वाला राज्य कौन सा है? तो संविधान को लेकर जागरूकता फैलाना और सभी व्यक्तियों को संविधान की बेसिक जानकारी देना, इसको लेकर के केरल के द्वारा एक अभियान शुरू किया गया जिसे कहा गया संविधान साक्षरता अभियान। जनवरी 2023 में इसको शुरू किया गया था और इसी की वजह से जो केरल का एक जिला है जिसे कहा जाता है कोलम, कोलम भारत का पहला पूर्ण संविधान साक्षर जिला बना है। इसको भी ध्यान रखेंगे। और इस अभियान को कहां शुरू किया गया? केरल में शुरू किया गया। नेक्स्ट है, देश का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहां बनकर तैयार हुआ है? तो देश का पहला केबल स्टे ब्रिज जो रेल ब्रिज है ये बना है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम है अंजी नदी। चिनाब नदी की यह सहायक है और इसी नदी पर इस ब्रिज को बनाया गया है। 725 मीटर इस ब्रिज की पूरी लंबाई है। ठीक है, नेक्स्ट है, 145 चंद्रमाओं के साथ सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह किसे घोषित किया गया है? तो सबसे ज्यादा उपग्रह यानी सबसे ज्यादा चंद्रमा किस ग्रह के हैं? तो ये है हमारे शनि ग्रह के। देखिए, शुरुआत में बृहस्पति के पास सबसे ज्यादा उपग्रह थे, बाद में खबर आई कि शनि ने इसको ओवरटेक कर लिया है और शनि जो है अब सबसे ज्यादा उपग्रह वाला ग्रह बन गया है। लेकिन कुछ ही समय के बाद बृहस्पति के 12 नए उपग्रहों की खोज करी गई और फिर से बृहस्पति नंबर वन पर आ गया। हालाँकि इसके भी कुछ ही समय के बाद पिछले ही वर्ष शनि के पैंसठ नए उपग्रहों की खोज करी गई, जिससे शनि के उपग्रह 140 के ऊपर चले गए। तो अभी सबसे ज्यादा उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? वो है शनि ग्रह। ठीक है, पृथ्वी के कितने उपग्रह हैं? पृथ्वी का एक ही उपग्रह है जिसे हम चंद्रमा कहते हैं।
कितने ऐसे ग्रह हैं जिनका एक भी उपग्रह नहीं है? तो सूर्य से दूरी के क्रम में जो पहले दो ग्रह हैं, पहला हमारा बुध और दूसरा शुक्र, इन दोनों के उपग्रहों की संख्या कितनी है? जीरो। पृथ्वी के पास एक है, मंगल के पास दो हैं, उन दोनों के नाम पूछे जाते हैं। आपने कई बार प्रीवियस ईयर के पेपर में देखा होगा कि फोबोस और डिमोस क्या है। तो फोबोस और डिमोस मंगल ग्रह के उपग्रहों के नाम हैं। जैसे पृथ्वी के क्या है? चंद्रमा, ऐसे ही मंगल के फोबोस और डिमोस। नेक्स्ट है, made in India 75 years of business and enterprises नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो नीति आयोग के पूर्व सीईओ हैं जिनका नाम है अमिताभ कांत। जो भारत में जी ट्वेंटी आयोजन किया गया उसके शेरपा कौन थे? अमिताभ कांत। और जी ट्वेंटी के सफल आयोजन का जो प्रमुख श्रेय दिया गया वो भी इन्हीं को दिया गया। तो इनकी एक प्रसिद्ध किताब, इनकी एक नई किताब made in India 75 years of business and enterprise किसकी है? अमिताभ कांत की। प्रथम अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन है? तो देखिए, पहली बार अंडर 19 महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप खेला गया। पिछले साल ये वर्ल्ड कप खेला गया था, साउथ अफ्रीका में इसका आयोजन हुआ था और पहला ही संस्करण किसके द्वारा जीता गया? भारत के द्वारा जीता गया। ठीक है, भारत ने फाइनल में इंग्लैंड की टीम को यहां पर हराया था। तो इसको आपने ध्यान रखना है, पहला संस्करण किसी भी खेल का महत्वपूर्ण होता है, तो इसका विजेता कौन था? भारत था। नेक्स्ट है, भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या दिया गया है? तो इंडिया का पहला एक एंटी ड्रोन सिस्टम बनाया है, हैदराबाद की कंपनी ने बनाया है और इस सिस्टम को नाम दिया है इंद्रजाल। इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। जो हैदराबाद की एक कंपनी है जिसका नाम है ग्रेने रोबोटिक्स, इनके द्वारा इसे बनाया गया है और यह देश का पहला एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम है, ठीक है। चंद्रयान तीन मिशन के प्रज्ञान रोवर ने चंद्रमा के सतह पर किस तत्व की उपस्थिति की पुष्टि करी है? तो चंद्रमा की सतह पर गंधक पाया जाता है, यानी सल्फर पाया जाता है, यह पुष्टि कर चुका है जो हमारा चंद्रयान तीन था, ठीक है। उसमें जो रोवर है उसका नाम क्या था? प्रज्ञान, और जो उसमें लैंडर है उसका नाम क्या था? विक्रम, ठीक है, पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, एम एस स्वामीनाथन को किस वर्ष रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? अभी हाल ही में काफी ज्यादा चर्चा में रहे एम एस स्वामीनाथन, 2024 में इनको भारत रत्न देने की घोषणा करी गई है। टोटल पांच व्यक्तियों को भारत रत्न दिया गया है, जिसमें सबसे पहले कर्पूरी ठाकुर थे, फिर थे लालकृष्ण आडवाणी, उसके बाद एम एस स्वामीनाथन, फिर आते हैं आपके चौधरी चरण सिंह और फिर पांचवें व्यक्ति थे पी वी नरसिम्हा राव। तो पांच व्यक्तियों को इस साल भारत रत्न दिया गया है। स्वामीनाथन की बात करें तो इनको पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण सारे अवार्ड मिले हैं। हो सकता है इनसे संबंधित कुछ तथ्य आपके आ जाएं, क्योंकि पिछले ही वर्ष इनका निधन हुआ था। एम एस स्वामीनाथन की बात करें तो इनका जन्म 1925 में तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था, ठीक है।
भारत में हरित क्रांति का जनक इनको माना जाता है। हरित क्रांति आपके उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। उन्नीस सौ सड़सठ में ही एम एस स्वामीनाथन को पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। इसी बीच 1989 में इनको जो दूसरा सबसे बड़ा अवार्ड है भारत में नागरिक अवार्ड, वो है पद्म विभूषण, वो इनको 1989 में दे दिया गया था। तो सड़सठ में पद्मश्री, बहत्तर में पद्म भूषण और उन्नबे में पद्म विभूषण। इन दोनों अवार्ड के बीच में उन्नीस सौ सत्तासी में इनको विश्व खाद्य पुरस्कार दिया गया। ठीक है, 1971 में इनको एशिया का नोबेल पुरस्कार जिसको कहा जाता है रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, उससे इनको सम्मानित किया गया। 2023 में इनका निधन हो गया और मरणोपरांत 2024 में इनको भारत रत्न देने की घोषणा करी गई। ठीक है, नेक्स्ट है, होयसला के पवित्र मंदिर समूह किस राज्य में स्थित हैं? होयसला या होयसल के जो पवित्र मंदिर समूह है ये आपके कर्नाटक में है। चर्चा में क्यों रहे, करंट अफेयर क्यों बन सकता है? हाल ही में भारत के दो स्थलों को यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया। एक था बंगाल में जो शांति निकेतन है, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने जिसकी स्थापना करी थी, और एक आपका कर्नाटक का ये मंदिर समूह। तो होयसल मंदिर समूह को हाल ही में विश्व धरोहर घोषित किया गया है, तो पूछा जा सकता है इनकी लोकेशन कहाँ है, कर्नाटक में है। और दूसरा किसको घोषित किया गया, शांति निकेतन जो आपके बंगाल में है। ठीक है, नेक्स्ट है, स्टैचू ऑफ वननेस किस राज्य में बनाया गया है? पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि जो ये स्टैचू है ये आखिर है किसका? तो स्टैचू ऑफ वननेस आदि शंकराचार्य का स्टैचू है, यानी इनकी प्रतिमा है। इनकी 108 फीट की एक प्रतिमा लगाई गई है मध्य प्रदेश में। तो ध्यान रखेंगे, स्टैचू ऑफ वननेस एमपी में लगी है और आदि गुरु शंकराचार्य की ये प्रतिमा है। नेक्स्ट है, वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? तो वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर बेंगलुरु बना है। ठीक है, अमेजन इंडिया ने देश के पहले फ्लोटिंग स्टोर का उद्घाटन कहां पर किया? तो देश का पहला फ्लोटिंग स्टोर किसने बनाया? अमेजन इंडिया ने बनाया और ये इन्होंने डल झील के ऊपर बनाया। ठीक है, नेक्स्ट है, देश का पहला ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल का नाम क्या रखा गया है? देखिए, ऑटोनोमस अंडर वाटर व्हीकल यानी कि पानी के नीचे चलने वाला, यानी कि पनडुब्बी, और ऑटोनोमस का मतलब हो गया जो अपने आप चलेगी, यानी आत्मनिर्भर पनडुब्बी। तो इसको बनाया गया है भारत में और इस पनडुब्बी का नाम जो ऑटोमेटिकली चलेगी इसका नाम निराक्षी रखा गया है। तो भारत की पहली ऑटोनोमस पनडुब्बी यानी खुद से चलने वाली रोबोटिक पनडुब्बी का नाम क्या है? आप कहेंगे निराक्षी। ठीक है, जुलाई 2023 में इसको बनाया गया था।
नेक्स्ट है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत की रैंक क्या है? कल ही इस रैंकिंग को जारी किया गया है। पिछले वर्ष यानी 2023 में भारत इस रैंकिंग में चौरासीवें नंबर पे था और 2024 में भारत पिचासीवें नंबर पर हो गया। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में देशों के पासपोर्ट को उस आधार पर रैंक दिया जाता है कि उनके नागरिकों को, यानी जिनके पास उस देश का पासपोर्ट है, कितने देशों में बिना वीजा के एंट्री मिल जाती है। इस आधार पर भारत पिछले वर्ष चौरासी नंबर पे था, इस वर्ष भारत पिचासीवें नंबर पर आ गया। पहले नंबर पर कुल मिलाकर छह देश हैं, जिसमें आपका फ्रांस है, जापान है, इसके अलावा जर्मनी, इटली, सिंगापुर, स्पेन, ये आपके सारे के सारे नंबर एक पर बने हुए हैं। इन सब के पासपोर्ट होल्डर को बिना वीजा के एक सौ चौरानवे देशों में एंट्री मिल सकती है, ठीक है। तो इसको आपने ध्यान रखना है। यानी जो फ्रांस का नागरिक है, जापान का नागरिक है, इटली का है, जर्मनी का है, सिंगापुर का है, स्पेन का है, इन देशों के नागरिक एक सौ चौरानवे देशों में बिना वीजा के जा सकते हैं। भारत की बात करें, भारत को यह जो सुविधा मिलती है यह वर्तमान में बासठ देशों के संदर्भ में मिलती है। पिछले साल साठ देशों में भारत बिना वीजा के जा सकता था, केवल पासपोर्ट ले जाकर वीजा वहां जाकर तुरंत मिल जाता था। अब इसमें दो की बढ़ोतरी हुई है, लेकिन रैंक में एक की कटौती हुई है, ठीक है। नेक्स्ट है, नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात इंडेक्स में कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? तो नीति आयोग ने जो एक एक्सपोर्ट इंडेक्स जारी किया है, एक्सपोर्ट सूचकांक जारी किया है, इसमें तमिलनाडु पहले नंबर पर रहा। उत्तराखंड की रैंकिंग इसमें महत्वपूर्ण हो जाएगी क्योंकि पेपर में पूछी गई है। इस रैंकिंग में उत्तराखंड ओवरऑल पिछले वर्ष 19वें नंबर पे था, यानी 2022 में 19वें नंबर पे था, और 2023 की जो रैंकिंग थी उसमें उत्तराखंड नौवें स्थान पर आ गया था। तो काफी ज्यादा जंप यहां पर लगाई है, रैंक बेहतर हुई थी उत्तराखंड की। पहले नंबर पर तमिलनाडु था। अगर केवल हिमालयी राज्यों में बात की जाए तो हिमालयी राज्यों में टॉप पर कौन था? उत्तराखंड था, ठीक है। नेक्स्ट है, किसने सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट ट्रॉफी 2023 को जीता? जो घरेलू क्रिकेट है, Ranji trophy, Duleep trophy, Syed Mushtaq Ali trophy, इनके विजेताओं के नाम आ जाते हैं। जो Syed Mushtaq Ali T twenty trophy है, इसका जो विजेता है पिछले वर्ष का वो पंजाब है, इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। पंजाब ने फाइनल में वडोदरा को हराया और वडोदरा को हराकर इसने ये ट्रॉफी जीती। सैयद टी ट्वेंटी ये ट्रॉफी है, टी ट्वेंटी प्रारूप में ये खेल खेला जाता है। इसके अलावा अगर पूछे पिछले वर्ष का रणजी विजेता कौन था, जो हमारा टेस्ट फॉर्मेट में घरेलू क्रिकेट है, तो पिछले वर्ष रणजी ट्रॉफी जीती थी सौराष्ट्र ने, बंगाल को पराजित किया था, ठीक है। नेक्स्ट है, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना किस राज्य ने प्रारंभ करी थी? तो देखिए, मेरा बिल मेरा अधिकार योजना, इसकी शुरुआत हरियाणा के द्वारा करी गई थी। हरियाणा ने 1 जुलाई 2023 में इस योजना को शुरू किया था।
बाद में भारत सरकार ने सितंबर 2023 में इस योजना को एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर तीन राज्यों में शुरू किया, जिसमें हरियाणा, गुजरात और आपका असम शामिल था। तो पहले इसे हरियाणा ने किया, फिर भारत सरकार ने इसे तीन राज्यों में और फिर दो केंद्र शासित प्रदेश दमन दीव, दादरा नागर हवेली और पौंडुचेरी, वहां पर इसको एक टेस्टिंग पीरियड के लिए चालू किया। तो आपने हरियाणा का नाम याद करना और इसके साथ में गुजरात और असम का, और साथ में दो आपके केंद्र शासित प्रदेश दादरा नागर हवेली और दमन दीव दोनों एक ही हैं, और आपका पुदुचेरी, ठीक है। नेक्स्ट है, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला? जो वैश्विक शांति सूचकांक है 2023 का, इसमें भारत को 126वां स्थान मिला। पिछले साल यानी जो लास्ट रैंकिंग थी इससे पहले उसमें भारत 135वें नंबर पे था, तो इसमें भी सुधार हुआ और भारत 126वें नंबर पर आ गया। जहां पर भी शांति सूचकांक की बात होगी पहले नंबर पर हमेशा कौन होता है? आइसलैंड होता है। आइसलैंड सन 2008 से इस सूची में नंबर एक पर बना हुआ है। और सबसे अशांत देश कौन सा है? वो है अफगानिस्तान, ठीक है। पिछले पांच साल से अफगानिस्तान नंबर आखिरी जो एक सौ सड़सठ है वहीं पर बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, पीएम मोदी द्वारा राष्ट्रीय रक्त अल्पता उन्मूलन मिशन कहां प्रारंभ किया गया? तो पीएम मोदी के द्वारा राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन, इसका शुरुआत मध्य प्रदेश से करी गई थी जुलाई 2023 में, ठीक है। भारतीय नौसेना ने किस देश के साथ मिलकर सेल्वेक्स अभ्यास का आयोजन किया? तो सेल्वेक्स अभ्यास की बात करते हैं, पिछले साल जून जुलाई में इसका आयोजन हुआ था भारत और अमेरिका की नौसेनाओं के बीच में, ठीक है। इसका आयोजन कोची में किया गया था, केरल के अंदर। नेक्स्ट है, अरब सागर में बनने वाले चक्रवात बिपरजॉय का नाम किस देश के द्वारा दिया गया है? तो अरब सागर में एक तूफान, एक चक्रवात आता है बिपरजॉय, यह नामकरण बांग्लादेश के द्वारा किया गया है, ठीक है। कई बार ऐसे पूछ लेता है, जैसे हमने कल लास्ट वाले वीडियो में भी देखा था कि हार्मोन नामकरण किसने किया है चक्रवात का, ईरान ने किया था। बिपरजॉय किसने किया है? बांग्लादेश ने। मणिपुर हिंसा की जांच के लिए केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में जांच आयोग गठन किया? कल के वीडियो में भी हमने इस क्वेश्चन को देखा था, लेकिन एक बेसिक सा डिफरेंस है। यहां पर जांच आयोग केंद्र सरकार ने बनाया है और जो लास्ट वीडियो में हमने देखा था वहां पर कमेटी सुप्रीम कोर्ट ने बनाई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो जांच कमीशन बनाया उसकी अध्यक्ष कौन है? गीता मित्तल। और केंद्र सरकार ने जो बनाया है उसके अध्यक्ष अजय लांबा है, ठीक है। केंद्र सरकार ने जून 2023 में बनाया था और सुप्रीम कोर्ट ने अगस्त 2023 में बनाया था, ठीक है। भारत की पहली अंडर सी सुरंग किस राज्य में बनाई जाएगी? तो भारत की पहली अंडर सी सुरंग यानी समुद्र के भीतर सुरंग ये बनाई गई है मुंबई के अंदर।
चक्रवात प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन चलाया? तो म्यांमार काफी ज्यादा प्रभावित हुआ चक्रवात से और इसके लिए भारत सरकार के द्वारा एक ऑपरेशन शुरू किया गया जिसे ऑपरेशन करुणा नाम दिया गया। भारत सरकार के कुछ प्रमुख ऑपरेशन जो लगातार पेपर में आ रहे हैं, जैसे ऑपरेशन गंगा किसके लिए चलाया गया था? जो भारतीय यूक्रेन में फंसे थे जब रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हुआ था, उनको वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा चलाया गया। कोविड के दौरान वंदे भारत ऑपरेशन यहां पर चलाया गया था और कोविड के दौरान ही नौसेना के द्वारा एक ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन समुद्र सेतु। दोनों का उद्देश्य एक था, कोविड के दौरान जो भारतीय बाहर फंसे हैं उनको वापस लाना, ठीक है। इसके अलावा जब 2021 में तालिबान ने अफगानिस्तान में टेक ओवर किया तो वहां से भी भारतीयों को सफल वापस लाने के लिए, सुरक्षित वापस लाने के लिए एक ऑपरेशन चला था, ऑपरेशन देवी शक्ति, ठीक है। नेक्स्ट है, 2022-23 के लिए दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो देखिए, दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार यह आशा भोसले जी को दिया गया है, जबकि जो पहला वाला अवार्ड था वो किसको दिया गया था? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया था। तो दूसरा वाला आपको याद करना है, पूछा जा सकता है क्योंकि अभी इसकी शुरुआत हुई है इस अवार्ड की, दो ही संस्करण हुए हैं, पहला नरेंद्र मोदी, दूसरा आशा भोसले। नेक्स्ट है, एप्पल ने किस भारतीय शहर में अपना रिटेल स्टोर खोलने की घोषणा करी थी? तो एप्पल भारत में अपना पहला स्टोर मुंबई में खोलेगा, ये उसने घोषित किया था, ठीक है। राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? तो काफी महत्वपूर्ण दिवस है और कोविड के बाद से जब से कोविड के इतने सारे टीके लगे हैं तो इस दिन का महत्व और ज्यादा बढ़ जाता है और पूछे जाने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। जो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस है ये हर साल 16 मार्च को मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत मनाने की 16 मार्च को उन्नीस से होती है, ठीक है, इसको आपने ध्यान रखना। उन्नीस में इसी दिन भारत में जो पोलियो वैक्सीन थी वो देनी शुरू की गई थी, जो पोलियो ड्रॉप्स यहाँ पर देनी शुरू हुई थी, पोलियो के खिलाफ अभियान शुरू किया गया था। 2014 में भारत को पोलियो मुक्त देश घोषित किया गया था। 16 मार्च को ही हर साल भारत में टीकाकरण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, किस ग्रह के वायुमंडल में फॉस्फीन की खोज हुई है? तो फॉस्फीन की खोज हुई है शुक्र ग्रह के वायुमंडल में। यह भी एक इंपॉर्टेंट घटना है, पूछी जा सकती है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये तो हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने विंसर 2024 के जो सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे उनको यहाँ पर कवर किया। इसमें आपको 400 से ज़्यादा करंट अफेयर के क्वेश्चन दिए गए हैं, लेकिन हम इसमें केवल सिलेक्टेड और उनको भी डिटेल में देखते हैं ताकि आपको याद करने में आसानी हो सके। दो पार्ट्स में हमने लगभग 70 के करीब नेशनल इंटरनेशनल के करंट अफेयर को विद डिटेल कवर किया है और चार पार्ट्स में हमने उत्तराखंड के करंट अफेयर के एमसीक्यूज को भी देखा था।
अभी इसकी आपकी एक दो क्लासेस और आएंगी और फिर चर्चित घटनाएं जो 2023 की हैं उनको हम कवर कर जाएंगे। जैसे मैंने कल के वीडियो में भी कहा था, विंसर 2024 के जो जो इंपॉर्टेंट नोट्स हैं, जहां जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, चाहे वो करंट अफेयर का सेक्शन हो, चाहे वो स्टैटिक जीके का सेक्शन हो, जो नया एडिशन आया है उसमें जो पुरानी चीज़ें हैं उनको हमने पिछले साल कवर कर लिया था, तो वो चीज़ें एज it is रही हैं। लेकिन जो नई चीज़ें जोड़ी गई हैं, जो नए क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं, उन सबके नोट्स आपको ऐसे ही इस सीरीज़ में यहाँ पर देखने को मिलेंगे। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.